Hello students, welcome to my channel in search of infinite. आज आप पर बात करने वाले हैं GENDER, RELIGION AND CASTE के पार्ट थर्ड के बारे में। इससे पहले पार्ट वन और पार्ट टू में हमने बात किया था GENDER और RELIGION के बारे में, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाके वीडियो को कंप्लीट कर सकते हैं। इस पार्ट में हम बेसिकली बात करने वाले हैं Caste के बारे में, तो वीडियो लास्ट तक देखिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। सबसे पहले हमें कास्टिज्म या जाति व्यवस्था का मतलब समझना होगा। जाति व्यवस्था का तात्पर्य ऐसे सोशल ग्रुप से होता है जो जन्म के आधार पर, कार्य के आधार पर या डाइट के आधार पर एक दूसरे से समान होते हैं, एक दूसरे के जैसे होते हैं। इसी के आधार पर जाति का निर्माण होता है। जाति निर्माण या जाति व्यवस्था का अगर सबसे बताया जाए ओरिजिन कहाँ से होता है, तो इसका ओरिजिनेशन जो होता है वो हमारे ऋग्वेद से होता है। हालांकि ऋग्वेद में जो जाति व्यवस्था का आधार बताया गया था वो जन्म ना बताकर कर्म बताया गया था। जो भी बंटवारा किया गया था इसमें जाति का, वो कर्म के आधार पर किया गया था, ना कि जन्म के आधार पर किया गया था। वेद में जातियों को चार वर्ग में बांटा गया था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इन चार कैटेगरीज में बांटा गया था। कर्म के आधार पर एक दूसरे से अलग थे, परंतु इनके जो अधिकार थे वो मूलतः समान थे। हमारे भारतीय समाज में जाति व्यवस्था व्यापक रूप से फैली हुई है। इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं, यहाँ पर जो भी मैरिजेस होती हैं वो सेम occupation, सेम Caste और सेम RELIGION को ध्यान में रखते हुए की जाती हैं और उनमें उसमें कास्टिज्म को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है। कास्टिज्म को, जाति व्यवस्था को सबसे पहले मूल आधार माना जाता है और उसी के आधार पर मैरिजेस होती हैं यहाँ पर। Caste inequality भारत में आज से ही नहीं, कई वर्षों से बनी आ रही है, जहाँ पर आप देखते हैं कि ज़्यादातर लोग जो होते हैं अपने ही Caste में, अपने ही ट्राइब में मैरिजेस करते हैं। क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जबकि बताया गया है कि अनट्रेसेबिलिटी को पूरी तरीके से वहाँ पर ख़त्म कर दिया गया है और उसके लिए अलग से एक आर्टिकल बनाया गया है, पर यहाँ भी जातिगत आधार पर दूसरे व्यक्ति के साथ discrimination देखने को मिलता है। ऐसा नहीं है कि लोअर Caste में लोग रिच नहीं होते हैं या उनमें education नहीं होता है, लेकिन अगर हम कंपैरिजन करें तो अपर Caste की अपेक्षा ये संख्या बहुत ही ज़्यादा कम है। लोअर Caste से बिलोंग करने वाली काफ़ी बड़ी संख्या ऐसी है जो अभी भी इलिटरेट है, उनको पूरी तरीके से जो भी education मिलनी चाहिए वो नहीं मिल पा रही है, just because of their lower caste. Caste system का politics में भी अपना एक अलग महत्व है, चलिए इसको जानते हैं। राजनीति में जाति व्यवस्था कितनी महत्वपूर्ण है आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अकेले जाति के आधार पर ही पूरे ही चुनाव का जो भी परिणाम है वो निर्धारित किया जा सकता है।
हमारे भारत में कुछ ऐसे लीडर हुए जिन्होंने Caste system को ख़त्म करने के लिए और इनइक्वालिटी को ख़त्म करने के लिए बहुत सारा काम किया। उनमें से ज्योतिबा फुले, महात्मा गांधी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मुख्य हैं, जिन्होंने सोशल रिफॉर्म करने के लिए बहुत सारा काम किया। हमारे संविधान में किसी भी तरह के जातिगत आधार पर होने वाले जो discrimination है उसका खंडन किया गया है और इंटरकास्ट मैरिजेस के लिए उसने अलग से लीगल आर्टिकल बनाया हुआ है। आज भारतीय राजनीति में अपना candidate खड़ा करने से पहले कोई भी political पार्टी वहाँ पर जातिगत आधार पर उसका आकलन कर लेती है कि किस जाति के लोगों की संख्या उस अमुक क्षेत्र में सबसे ज़्यादा है, उसी के आधार पर अपने candidate को वहाँ पर खड़ा करती वह उसी व्यक्ति को अपना टिकट देती है जिससे उसे सबसे ज़्यादा वोट आने की संभावना होती है। कई बार ऐसा देखने को मिलता है कि जातिगत आधार पर political parties वोट करने की अपील करते हैं और किसी एक खास ग्रुप के वोट हासिल करने के लिए कई तरह की गलत नीतियों का भी यहाँ पर उपयोग किया जाता है और Caste system को मोबिलाइज करने की पूरी तरीके से हर एक राजनीतिक पार्टी की कोशिश होती है। इसके लिए एक संस्था काम करती है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, जो इस तरह के जो caste बेस्ड इशूज़ होते हैं इलेक्शंस के ड्यूरेशन में उन पर सुनवाई करता है और जो भी इसमें दोषी पाया जाता है उसके खिलाफ कार्रवाई की जाती है। चलिए बात कर लेते हैं इन Caste system की लिमिटेशंस के बारे में। हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी में आपको ऐसा देखने को मिलता है कि एक ही Caste के लोग आपको पर्टिकुलर ग्रुप में नहीं दिखाई देंगे, क्योंकि वहाँ पर हर एक ग्रुप के लोग, Caste के लोग वहाँ पर बिलोंग करते हैं। इससे हर एक political पार्टी को हर एक ग्रुप का समर्थन चाहिए होता है। संभव नहीं है कि कोई भी ऐसा candidate हो जिसको किसी Caste और कम्युनिटी के सारे वोट्स मिल जाएं। कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो जातिगत आधार के ऊपर उठकर जो व्यक्ति एलिजिबल होता है, जो योग्य होता है, उसको अपना वोट देते हैं। ये बात कर लेते हैं Caste system को किस तरीके से एंड किया जा सकता है, इसको किस तरह से रिड्यूस किया जा सकता है। तो फर्स्ट solution है economic development, किस तरह से आर्थिक दृष्टि से अपना हम सुधार कर सकते हैं। urbanisation की तरफ, शहरीकरण के ऊपर हमें ध्यान देना होगा। education के लेवल को यहाँ पर बढ़ाया जाना चाहिए, literacy रेट को यहाँ पर बढ़ाया जाना चाहिए और education को प्रायोरिटीज़ देनी चाहिए, education को सबसे पहले ऊपर रखना चाहिए। नेक्स्ट है जॉब्स, हमें जॉब्स पर ध्यान देना चाहिए, किस तरह से ज़्यादातर लोग जो हैं उनको जॉब मिल सके। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है अवेयरनेस, लोगों में जागरूकता होनी चाहिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।